So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको क्लास टेंथ की जो नई वाली ncert बुक है ना, उसकी exercise number two point two का क्वेश्चन नंबर वन करवाऊंगा। और देखो यार इस क्वेश्चन के टोटल छह पार्ट हैं, तो छह के छह पार्ट हम इसी वीडियो के अंदर करेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से करेंगे। तो देखते हैं यार इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है। फाइंड the zeros, हमें जीरोज निकालने हैं। किसके निकालने हैं? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। तो आपको इस क्वेश्चन के अंदर टोटल छह क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रखा है। और देखो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपकी कुछ इस टाइप की दिखती है, ठीक है। तो हमें इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के क्या करने हैं, जीरोज निकालने हैं, ठीक है। जीरोज निकालने के बाद आपको ना एक वेरिफिकेशन करना है, किसके बीच में, जीरोज के बीच में और कोफिशिएंट के बीच में। तो ये क्वेश्चन यार बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। मैं आपको ना इस क्वेश्चन में एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे ये जो क्वेश्चन है ना आपका चुटकियों में सोल्व हो जाएगा। तो चलो यार वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो पहले पार्ट में हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या दे रखी है, x square minus two x minus eight, आपको ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, सबसे पहला स्टेप होता है ए बी सी, हमें इन तीनों की वैल्यू निकालनी होती है। अब ए बी सी की वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो मैं बताता हूं। तो आपको ना जस्ट क्या करना है, इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को आपको इसके साथ कंपेयर करना है, a x square plus b x plus c, ये आपकी एक जनरल क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है, जनरल क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो इसका यूज करके आप ए बी सी की वैल्यू निकालोगे, क्लियर। अब देखो ए क्या होता है, जो आपका एक्स स्क्वायर के आगे लिखा होगा ना, ऑब्वियस सी बात है वो आपका ए होगा। तो एक्स स्क्वायर के आगे देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो जहां पे कुछ भी नहीं होता वहां पे हमेशा वन होता है। तो ए आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ दैट हमारा ए की वैल्यू कितनी है, ए हमारा वन हो गया। अब बी कितना होता है, जो आपका एक्स के आगे होगा ना वो आपका बी हो जाएगा। तो अब देखो एक्स के आगे क्या है, एक्स के आगे आपका माइनस टू है, तो आपका बी क्या हो जाएगा, बी आपका माइनस टू हो जाएगा। और जो बच गया ना वो आपका सी हो जाएगा, तो आपका माइनस एट बच गया, इसलिए सी आपका क्या है, c will be minus eight. तो देखो यहां से मेरी ए बी सी की वैल्यू आ गई, क्लियर। अब ए बी सी की वैल्यू निकालने के बाद देखो हम क्या करेंगे, हम ए और सी को मल्टीप्लाई कर लेंगे, और ए और सी को मल्टीप्लाई करने के बाद जो चीज़ आएगी ना उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ए मेरा कितना है, वन है, सी मेरा कितना है, माइनस एट है, तो इनको मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका माइनस एट, क्लियर। तो मेरा प्रोडक्ट कितना है, माइनस एट है। और जो आपका बी होता है ना उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम सम बोलते हैं। तो बी मेरा कितना है, बी मेरा माइनस टू है, तो मेरा सम कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, हमें अब ऐसे दो नंबर सोचने हैं जिनका प्रोडक्ट माइनस एट आए। प्रोडक्ट मतलब जिनको मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट आए, ठीक है, और जिनको ऐड करने पर माइनस टू आए, क्योंकि सम क्या है, माइनस टू है और प्रोडक्ट आपका माइनस एट है। तो मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट आना चाहिए और ऐड करने पर माइनस टू आना चाहिए। ऐसे कौन कौन से दो नंबर होंगे बताओ मेरे को।
अब देखो मल्टीप्लाई करने पर माइनस आ रहा है, तो आपको पता है दो चीज़ों को जब मल्टीप्लाई करने पर माइनस आए इसका मतलब क्या है कि एक चीज़ आपकी प्लस की होगी, दूसरी चीज़ माइनस की होगी, राइट, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है ना। दो नंबरों में से एक नंबर आपका प्लस का होगा, एक नंबर आपका माइनस का होगा। क्लियर? तभी तो मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट आएगा। अगर दोनों नंबर आपके प्लस प्लस के हो जाएंगे तो मल्टीप्लाई करने पर प्लस आएगा, और या फिर अगर दोनों नंबर आपके माइनस माइनस हो गए तो मल्टीप्लाई करने पर भी प्लस आएगा, क्योंकि माइनस इंटू माइनस कैंसिल हो जाता है। इसका मतलब अगर हमारा मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट आ रहा है, इसका मतलब आपका जो पहला नंबर है ना ये आपका पॉजिटिव होगा और जो दूसरा नंबर है वो आपका नेगेटिव होगा। क्लियर? अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा नंबर पॉजिटिव होगा और कौन सा नंबर नेगेटिव होगा? तो देखो कौन कौन से ऐसे दो नंबर है यार जिनको मल्टीप्लाई करने पर एट आ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है फोर इंटू टू, ठीक है, या तो आपका फोर इंटू टू हो सकता है या फिर आपका वन इंटू एट हो सकता है, है ना, और कोई तो होता नहीं ऑप्शन। अब इनमें से कौन सा ऐसा केस है जिनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर टू आए? तो अब देखो वन और एट को ऐड करोगे तो नाइन आएगा, वन एट को सब्ट्रैक्ट करोगे तो सेवन आएगा, तो ये ऑप्शन तो आपका है ही नहीं। लेकिन फोर और टू को आप ऐड करोगे तो सिक्स आएगा, लेकिन फोर और टू को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो टू आएगा, ठीक है। और हमें कितना चाहिए, टू ही चाहिए ना, इसीलिए हम ये वाला ऑप्शन लेंगे। क्लियर? तो हमें ये पता चल गया कि एक नंबर आपका फोर होगा, दूसरा नंबर आपका टू होगा। लेकिन अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमें फोर प्लस का लेना है या टू प्लस का लेना है? अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो हमारा सम है ना ये हमें बताएगा। तो हमें ये तो पता चल गया कि एक नंबर आपका प्लस का है, एक नंबर आपका माइनस का है, राइट। तो आपका देखो ये माइनस में है, इसीलिए जो बड़ा नंबर होगा वो माइनस वाला होगा, ठीक है। यानी कि फोर और टू में से बड़ा कौन सा है, ऑब्वियस सी बात है फोर बड़ा है, इसीलिए माइनस फोर लेंगे एंड प्लस टू लेंगे, ठीक है। अब इनको अगर आप मल्टीप्लाई करके देखना चाहो तो कितना आता है, plus two into minus four कितना होगा, माइनस एट। और इनको अगर आप ऐड करना चाहो तब भी देख लो, माइनस फोर प्लस टू कितना होता है, माइनस टू। तो ऐसे हमारे नंबर पता किए जाएंगे। क्लियर? देखो यार ये चीज़ है ना आपको प्रैक्टिस करके सीखनी पड़ेगी, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही ज़्यादा आप इस चीज़ को समझ पाओगे। इसीलिए मैं आपको कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इस टाइप की नंबर्स को सोचने की प्रैक्टिस करो ताकि आपका दिमाग खुले, और जब आपका दिमाग खुलेगा तभी आप ईजिली और फास्ट तरीके से नंबर सोच पाओगे, ठीक है। तो अब देखो हमारा ये तो पता चल गया कि एक नंबर आपका माइनस फोर है, दूसरा नंबर आपका प्लस टू है। तो ये सारी चीज़ें मैं इरेज कर देता हूँ, ठीक है। ये जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए बताई थी। और इन वैल्यूज़ को मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे मूव कर देता हूँ, ठीक है। और हम लिख लेंगे कि मेरा जो पहला नंबर था वो क्या था, पहला नंबर मेरा माइनस फोर है और मेरा जो सेकंड नंबर है वो मेरा प्लस टू है। क्लियर? अब हम देखो आगे क्या करेंगे, हम है ना इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को स्प्लिट कर देंगे। कैसे स्प्लिट करना है देखो, तो एक्स स्क्वायर तो एज it is लिखना है, ठीक है, लेकिन ये जो बीच वाली टर्म है ना माइनस टू एक्स, इसके दो टुकड़े कर देने हैं, ठीक है, इसके दो टुकड़े हो जाएंगे। टुकड़े करके कैसे लिखने हैं देखो, टुकड़े हमें इन दो नंबर्स को यूज करके लिखने हैं। तो यहाँ पे देखो माइनस फोर और प्लस टू है, तो यहाँ पे मैं माइनस फोर एक्स लिख दूंगा एंड प्लस टू एक्स लिख दूंगा, एंड ये जो माइनस एट है ये आपका एज it is आ जाएगा। क्लियर एवरीवन, समझ आया आपको? ठीक है। अब देखो ये हमारा माइनस फोर और प्लस टू कहाँ से आया, प्लस टू हमारा सेकंड नंबर था एंड माइनस फोर मेरा फर्स्ट नंबर था। तो ये नंबर इसीलिए सोचे थे हमने ताकि हम बीच वाली टर्म को दो टुकड़ों में लिखते टाइम हमें दिक्कत ना आए, ठीक है, समझ में आया? ओके। अब क्या करेंगे, अब देखो हम ये स्टार्टिंग की जो टर्म है ना, ये दो टर्म जो है इनमें से हम कॉमन लेंगे। तो यहाँ से देखो दोनों के अंदर आपको x नजर आएगा, तो हमारा एक तो x common आ सकता है, तो एक काम करते हैं x common ले लेते हैं। तो x common लेने के बाद यहाँ पे अंदर x minus four बचेगा। अब हम लास्ट की जो दो टर्म है ना ये वाली, इनमें से भी कॉमन लेंगे। तो इन दोनों में देखो आपका x common नहीं है, क्योंकि सिर्फ इसके अंदर x है, यहाँ पे तो x है ही नहीं, राइट। तो यहाँ पे x तो कॉमन आएगा नहीं, लेकिन देखो यहाँ पे टू कॉमन आ सकता है, तो हम यहाँ से प्लस टू कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, x minus four बचेगा। एक चीज़ का जरूर ध्यान रखना, कॉमन लेने के बाद ये जो ब्रैकेट वाली चीज़ें होती है ना, ये हमेशा दोनों सेम आएंगे। यहाँ पे भी देखो आप x minus four है और यहाँ पे भी x minus four है। अगर आपके ब्रैकेट्स की वैल्यू सेम नहीं आ रही है, इसका मतलब या तो आपने कॉमन लेने में गलती कर दी है या फिर आपने नंबर सेलेक्ट करने में गलती कर दी, कहीं ना कहीं गलती हो गई है। ये चीज़ पक्का गारंटी है कि ये आपके ब्रैकेट वाली चीज़ें हमेशा सेम आएंगी, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब ये जो चीज़ ब्रैकेट के अंदर है ना, इसको ब्रैकेट के अंदर सेपरेट करके लिख देंगे और जो ब्रैकेट के बाहर है उसको भी सेपरेट करके लिख देंगे। क्लियर एवरीवन, आया समझ आपको? ठीक है। अब देखो हमें क्या करना था, हमें जीरोज निकालने हैं। जीरोज निकालने का मतलब क्या है, हम इस पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल पुट करेंगे। अगर हमें वंस निकालने होते तो हम इस पॉलिनोमियल को वन के इक्वल पुट करते, अगर हमें टेंस निकालने होते तो हम इस पॉलिनोमियल को टेन के इक्वल पुट करते। लेकिन हमें इसके अंदर क्या करना है, हमें इसके अंदर जीरोज निकालने हैं, यानी कि हम इस पॉलिनोमियल को इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, ठीक है। तो साथ में हम इक्वल टू जीरो भी लगाएंगे। क्लियर एवरीवन? ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पे दो ब्रैकेट है, तो हम दोनों ब्रैकेट को जीरो के इक्वल पुट कर देंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, बीच में मैं लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो लेफ्ट में पहला ब्रैकेट लिखूंगा जिसको मैं इक्वल टू जीरो पुट कर रहा हूँ, और दूसरे ब्रैकेट को भी मैं इक्वल टू जीरो पुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो x की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस फोर उधर चला जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई आपकी फोर।
Clear everyone? And similarly यहाँ पे x की वैल्यू आपकी माइनस टू आ जाएगी। तो यहाँ से देखो मेरे x की दो वैल्यू आ गई, इन्हीं दो वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, जीरोस बोलते हैं। अब इन वैल्यू का मतलब क्या होता है आखिर? इनका मतलब ये होता है कि अगर आप x की वैल्यू जैसे फोर है, अगर आप इस वैल्यू को इस x की जगह पुट करोगे ना तो इस पूरे पॉलिनोमियल को सोल्व करने के बाद वो इक्वल टू जीरो आ जाएगा। ठीक है, अगर आप चाहो तो पुट करके भी देख सकते हो। जैसे आपकी इक्वेशन क्या थी, x square minus two x minus eight equal to zero, ये इक्वेशन थी, राइट। तो एक काम करता हूँ मैं पहले ये जो फोर है ना, x की जगह ये फोर पुट करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे फोर स्क्वायर हो जाएगा, minus two into four minus eight equal to zero. तो यहाँ पे sixteen minus eight minus eight equal to zero, तो sixteen minus sixteen equal to zero, तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया। देखो तो ये जीरोस का मतलब क्या होता है कि इस वैल्यू को अगर आप x की जगह पुट करोगे, सोल्व करने के बाद ये पॉलिनोमियल आपके जीरो के इक्वल आ जाएगा। क्लियर? और अगर आप चाहो ना तो इस माइनस टू को भी x की वैल्यू की जगह पुट करके देख सकते हो, सोल्व करने पर तब भी जीरो ही आएगा। क्लियर एवरीवन, आया समझ आपको? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये जो पहला पार्ट है आधा कंप्लीट हो चुका है। क्लियर? क्योंकि हमें आधे क्वेश्चन में क्या बोला गया था कि हमें जीरो से निकालना है, राइट। ठीक है, जीरो तो निकल गए, लेकिन हमें इस क्वेश्चन के अंदर एक और चीज़ बोली गई है कि हमें रिलेशन को वेरीफाई करना है। हमें किस किस के रिलेशन को वेरीफाई करना है, जीरोज़ के रिलेशन को और कोफिशिएंट के रिलेशन को। ठीक है, अब वो कैसे वेरीफाई करेंगे देखो मैं बताता हूँ। तो एक काम करता हूँ, मैं इसको इरेज कर देता हूँ। ठीक है, तो हमारे जीरोज़ क्या क्या आए थे मैं लिख लेता हूँ। तो मेरा पहला जीरो क्या आया था, पहला जीरो मेरा फोर था एंड दूसरा जीरो मेरा माइनस टू था। क्लियर? ठीक है, अब देखो रिलेशन क्या होता है मैं बताता हूँ आपको। तो इन वैल्यूज़ को मैं एक काम करता हूँ, राइट साइड में यहाँ पे मूव कर देता हूँ, ठीक है, ताकि हमारे पास ज़्यादा स्पेस बचे क्वेश्चन सोल्व करने के लिए। तो देखो यार, आपके सिलेबस के अंदर है ना दो टाइप के रिलेशन होते हैं, दोनों के दोनों यहाँ पे मैं आपको वेरीफाई करके दिखाऊंगा। तो मैं बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। तो पहला रिलेशन क्या होता है, पहला रिलेशन होता है आपका सम ऑफ जीरोज हमेशा किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए के इक्वल, ठीक है। एंड दूसरा रिलेशन होता है आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, और वो किसके इक्वल होता है, वो होता है आपका सी बाय ए के इक्वल, ठीक है। इन चीज़ों को यार थोड़ा सा और राइट साइड में मूव कर देते हैं, बस यहाँ तक, ठीक है। तो सम ऑफ जीरोज का मतलब क्या होता है कि first zero plus second zero आपका माइनस बी बाय ए के इक्वल आएगा। तो पहला जीरो देखो मेरा कितना है, पहला जीरो मेरा फोर है, राइट। तो मैं फर्स्ट की जगह फोर पुट कर दूंगा एंड सेकंड जीरो मेरा कितना है, माइनस टू है। और बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू अगर आप देखोगे तो माइनस टू है। तो यहाँ पे minus and minus two divided by a, a आपका वन है, तो फोर माइनस टू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखो माइनस माइनस कट जाएंगे तो ये प्लस टू आ जाएगा, तो प्लस टू। तो देखो आपका लेफ्ट साइड में भी प्लस टू है, राइट साइड में भी प्लस टू है, तो left hand side is equal to right hand side आ गया। तो यहाँ पे ये चीज़ें वेरीफाई हो चुकी है, तो आप लास्ट में लिख दोगे हैंस वेरीफाइड। तो आपका एक रिलेशन तो वेरीफाई हो गया, ठीक है। अब दूसरा रिलेशन वेरीफाई करते हैं। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का मतलब क्या होता है कि first zero into second zero is equal to c by a. तो पहला जीरो मेरा फोर है, सेकंड जीरो मेरा माइनस टू है, सी मेरा माइनस एट है एंड ए मेरा वन है। तो लेफ्ट में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट आ गया, राइट में भी माइनस एट है, तो left hand side is equal to right hand side. तो यहाँ पे भी देखो आपका रिलेशन वेरीफाई हो गया, ठीक है। तो आपके सिलेबस में ये दो रिलेशन है कि सम ऑफ जीरोस किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाई ए के इक्वल, एंड जो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है वो किसके इक्वल होता है, आपका सी बाई ए के इक्वल। Clear everyone? तो इस तरीके से यार ये जो आपका पहला पार्ट है वो सोल्व हो गया है। देखो यार ये जो पार्ट है ना, ये मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया है। I know थोड़ा सा मैंने लेंथी कर दिया है, लेकिन मेरा मेन एम ये है कि आपको ना समझ आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने बिल्कुल बारीकी के अंदर जाके ये वाला पार्ट आपको समझाया है, ठीक है। होप करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। एंड अगर आपको यार समझ आ रहा है तो आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 यार वीडियो को लाइक कर दो। देखो यार आपका कुछ नहीं जा रहा वीडियो को लाइक करने में, लेकिन आपका जो एक लाइक है ना वो मेरे को हज़ार वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है, ठीक है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दो। चलो अब हम इसी क्वेश्चन के सेकंड पार्ट पे चलते हैं। तो सेकंड पार्ट में भी बिल्कुल सेम चीज़ करनी है, हमें जीरोज निकालने हैं एंड जीरो निकालने के बाद हमें जीरोज के बीच में और कोफिशिएंट्स के बीच में रिलेशन वेरीफाई करना है। अब देखो यार मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो कोफिशिएंट होते हैं ना वो किसको बोलते हैं। तो ये जो ए बी सी है ना, इन्हीं को हम कोफिशिएंट बोलते हैं, ठीक है। चलो अब हम इस पार्ट के जीरोज निकालते हैं। अब ये वाला जो पार्ट है ना ये मैं आपको थोड़ा सा फास्ट तरीके से समझाऊंगा, ठीक है। तो चलो यार इसमें पहले हम जीरोज निकालते हैं। तो जीरो निकालने के लिए आपको सबसे पहले क्या चाहिए, ए बी सी की वैल्यू, राइट। तो ए मैंने आपको क्या बताया था, जो आपका एस स्क्वायर के आगे लिखा होगा ना वो आपका ए हो जाएगा, तो ए आपका फोर हो गया। एंड अब निकालेंगे बी। बी क्या होता है, जो आपका एस के आगे होगा वो आपका बी हो जाएगा, तो बी आपका माइनस फोर हो गया। एंड सी क्या होता है, जो आपका बच गया वो सी है, तो यानी कि वन आपका सी है। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रोडक्ट निकालेंगे। तो प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं, ए और सी को मल्टीप्लाई करके। तो ए मेरा कितना है, फोर है, सी मेरा कितना है, वन है, तो मल्टीप्लाई करने पर फोर आ गया। फिर हम सम निकालेंगे। सम क्या होता है, जो आपका बी होता है उसी को सम बोलते हैं, ठीक है। तो माइनस फोर आपका सम हो गया। अब आपको ऐसे दो नंबर सोचने हैं जिनको मैं मल्टीप्लाई करूं तो प्लस फोर आए एंड ऐड करूं तो माइनस फोर आए। तो ऐसे कौन कौन से दो नंबर होते हैं, तो देखो यार मैंने आपको बताया ना, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको ये नंबर निकालने आ जाएंगे। कैसे, देखो मैं बताता हूँ। तो मल्टीप्लाई करने पर प्लस फोर आ रहा है, यानी कि वो जो दो नंबर होंगे ना, या तो वो दोनों माइनस के होंगे या फिर दोनों प्लस के होंगे, तभी तो मल्टीप्लाई करने पर प्लस फोर आएगा। लेकिन ऐड करने पर माइनस आ रहा है, माइनस फोर है, तो यानी कि वो दोनों नंबर क्या होंगे, माइनस वाले होंगे, क्योंकि अगर आप प्लस वाली चीज़ों को ऐड करोगे तो आंसर प्लस में आता है, लेकिन आपको आंसर माइनस में चाहिए, तो दो चीज़ें माइनस वाली ऐड करने पर ही आंसर हमेशा माइनस आता है। तो वो दोनों नंबर क्या होंगे, माइनस वाले होंगे। और मल्टीप्लाई करने पर फोर आ रहा है, ठीक है, और ऐड करने पर माइनस फोर आ रहा है, तो वो दो नंबर क्या हो जाएंगे, minus two and minus two, ठीक है। तो हमारे नंबर आ चुके हैं, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ। तो मेरा पहला नंबर क्या है, माइनस टू, एंड दूसरा नंबर क्या है, वो भी माइनस टू, ठीक है। तो ऐसे आपको नंबर निकालने सोचने होंगे, क्लियर। प्रैक्टिस करोगे तो यार ये जो नंबर है ना ये निकालने आपको आने लग जाएंगे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, फोर एस स्क्वायर को एज it is लिखेंगे, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ जो बीच वाली टर्म होती है ना उसी को स्प्लिट करते हैं। तो बीच वाली टर्म के दो टुकड़े हो जाएंगे, minus two S and minus two S, और जो आपका वन है वो एज it is लिख देंगे ऐसे, ठीक है। अगला स्टेप क्या होता है, स्टार्टिंग की दो टर्म में से कॉमन लेना है, तो यहाँ से आपका देखो टू एस कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे टू एस माइनस वन बचेगा। एंड अब लास्ट की दो टर्म में से कॉमन लेना है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, इन दोनों में से ना प्लस वन कॉमन ले लेंगे, क्योंकि यार यहाँ पे कुछ कॉमन तो आ नहीं रहा है। तो अगर वो प्लस वन कॉमन लेंगे ना तो ध्यान से देखना minus two S plus one आ जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया था कि ब्रैकेट वाली चीज़ें हमेशा सेम होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो टू एस माइनस वन है और यहाँ पे minus two S plus one है, साइन का फर्क है। देखो वैल्यू सेम है, यहाँ पे भी टू एस, यहाँ पे भी टू एस, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे भी वन, लेकिन साइन का तो फर्क है ना। तो जब कभी भी ऐसा हो जाए कि आपका साइन में फर्क आ रहा है तो एक चीज़ का ध्यान रखना, सिंपल मैं बताऊं क्या करना, आप ब्रैकेट के बाहर ये वाला जो साइन है ना ये चेंज कर देना सिंपल। तो अगर आप इस प्लस की जगह आप सिंपल यहाँ पे माइनस कर दोगे ना, और आपको पता है अगर ब्रैकेट के बाहर साइन चेंज होंगे तो ब्रैकेट के अंदर वाले भी साइन चेंज होंगे, राइट। तो मैं एक काम करूंगा, यहाँ पे प्लस वन कॉमन लेने की जगह सिंपल मैं माइनस वन कॉमन ले लूंगा। तो माइनस वन कॉमन लेने से क्या होगा, टू एस माइनस वन आ जाएगा, राइट। और यहाँ पे अगर आप अब नोटिस करोगे तो देखो यहाँ पे दोनों के दोनों जो ब्रैकेट है वो सेम है। क्लियर एवरीवन? ठीक है। तो आपको ना कॉमन लेने में है ना थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी दिक्कत होती है कि कई बार क्या होता है ब्रैकेट वाले ये जो वैल्यूज़ है ना ये तो सेम हो जाती है लेकिन साइन सेम नहीं होते। तो जब कभी भी आपकी वैल्यू सेम हो ब्रैकेट के अंदर लेकिन साइन में फ़र्क हो, तब आप क्या करोगे, ब्रैकेट के बाहर वाला जो साइन है वो चेंज कर दोगे। उससे क्या होगा, ब्रैकेट के अंदर वाले जो साइन है ना वो भी चेंज हो जाएंगे, ठीक है। चलो अगला स्टेप क्या होता है, अगला स्टेप होता है कि जो ब्रैकेट वाली चीज़ है वो अलग से लिख दो एंड जो ब्रैकेट के बाहर वाली चीज़ है उसको भी अलग से लिख दो, ठीक है। और साथ में देखो इक्वल टू ज़ीरो तो आपका चलता रहेगा, राइट, क्योंकि हम जीरोज निकाल रहे हैं, है ना। अब क्या करेंगे, अब हम दोनों ब्रैकेट को बारी बारी इक्वल टू ज़ीरो पुट कर देंगे। तो दोनों ब्रैकेट सेम है तो इसीलिए हम यहाँ पे अब s की वैल्यू निकालेंगे तो s आपका वन बाई टू आ गया। सिमिलरली यहाँ से भी आपकी सेम चीज़ होगी एंड s की वैल्यू जो है वो भी वन बाई टू आएगी। Clear everyone? तो s की देखो दो वैल्यू आई है और दोनों की दोनों वैल्यू सेम है जो कि वन बाई टू है। तो ये हमारे इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के क्या हो गए, जीरोस हो गए, ठीक है। तो हमने जीरोस निकाल लिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, रिलेशन को वेरीफाई करेंगे, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो मेरा फर्स्ट जीरो क्या है, फर्स्ट जीरो मेरा वन बाई टू है एंड सिमिलरली मेरा जो सेकंड जीरो है वो भी मेरा वन बाई टू है, ठीक है। तो दोनों जीरो मैंने लिख लिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम रिलेशन को वेरीफाई करेंगे, जीरो और कोफिशिएंट के बीच वाले रिलेशन को। मैं इसको भी रेज कर देता हूँ। चलो अब हम रिलेशन को वेरीफाई करते हैं। कौन कौन से रिलेशन को, एक तो आपको पता है सम ऑफ जीरोज का रिलेशन होता है, राइट, जो कि क्या होता है माइनस बी बाय ए के इक्वल, एंड दूसरा रिलेशन होता है आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, जो कि क्या होता है सी बाय ए के इक्वल। तो सम ऑफ जीरोज यानी कि first zero plus second zero, तो फर्स्ट जीरो भी मेरा वन बाई टू है, सेकंड जीरो भी मेरा वन बाई टू है। एंड अब देखो माइनस बी कितना है, तो यहाँ पे देखो मैंने आपको बताया था ना, बी आपका माइनस फोर है, तो बी आपका माइनस फोर है, लेकिन हमें यहाँ पे माइनस बी की वैल्यू पुट करनी है। तो एक तो माइनस फॉर्मूले वाला और बी की value minus four divided by a, a आपका देखो यहाँ पे अगर नोटिस करोगे ए आपका फोर है, पुट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका एल सी एम लेने के बाद क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका one plus one by two is equal to, यहाँ पे देखो माइनस से माइनस कैंसिल, तो फोर बाई फोर, तो यहाँ पे आपका two by two is equal to four से फोर कैंसिल तो वन, यहाँ पे टू से टू कैंसिल तो वन is equal to one. तो बस आपका वेरीफाई हो गया, तो यहाँ पे लिख देंगे हैंस वेरीफाइड। क्लियर एवरीवन, ठीक है। तो हमारा सम ऑफ जीरोस तो वेरीफाई हो गया। अब हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को वेरीफाई करते हैं। तो फर्स्ट जीरो मेरा वन बाई टू है, सेकंड जीरो भी मेरा वन बाई टू मल्टीप्लाई कर देंगे, सी मेरा वन है, ए मेरा फोर है, तो यहाँ पे भी वन बाई फोर आ गया एंड राइट साइड में भी आपका वन बाई फोर आ गया, तो ये भी वेरीफाई हो गया। तो यहाँ पे लिखेंगे हैंस वेरीफाइड। क्लियर एवरीवन, समझ आया आपको सेकंड पार्ट? ठीक है। अब चलो हम अगले पार्ट पे चलते हैं जो कि पार्ट नंबर थ्री है। तो चलो अब हम थर्ड पार्ट करेंगे और थर्ड पार्ट भी बिल्कुल सेम तरीके से करना है हमें। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे। तो ए हमारा एक्स स्क्वायर के आगे जो चीज़ लिखी हुई है वो हमारा ए हो जाएगा, राइट। तो ए मेरा सिक्स हो गया, बी आपका जो एक्स के आगे लिखा हुआ है वो आपका बी है, ठीक है। तो आपका बी देखो यहाँ पे काफ़ी बच्चे गलती कर देंगे, एक्स देखो यहाँ पे पीछे लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे बी आपका माइनस सेवन हो जाएगा और आपका सी जो है जो बच गया वो आपका सी है, यानी कि माइनस थ्री आपका सी है। अगर आप चाहो ना इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को आप थोड़ा सा सिंपल फॉर्म में भी लिख सकते हो। आप जस्ट क्या करो, सिक्स एक्स स्क्वायर और जो एक्स वाली चीज़ है वो आगे लिख लो एंड जो सी वाली चीज़ है वो आप पीछे लिख दो, सिंपल, ठीक है। इक्वल टू जीरो तो आप लगा ही दोगे, क्लियर। तो आप है ना ऐसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को रीअरेंज भी कर सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा आपके लिए सिंपल हो जाएगा। क्लियर एवरीवन, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम प्रोडक्ट निकालेंगे, ऑब्वियस सी बात है। प्रोडक्ट कैसे निकलता है, ए इंटू सी। तो ए मेरा सिक्स है, सी मेरा माइनस थ्री है, तो मल्टीप्लाई करने पर माइनस एटीन आ गया। एंड अब हम सम निकालेंगे, सम आपका क्या होता है, बी होता है, तो बी आपका माइनस सेवन है। तो आपको ऐसे दो नंबर सोचने हैं जिनको मैं मल्टीप्लाई करूं तो माइनस एटीन आए और ऐड करूं तो माइनस सेवन आए।
तो वो दो नंबर कौन कौन से होंगे, चलो मैं बताता हूँ। तो पहला नंबर होगा आपका माइनस नाइन एंड दूसरा नंबर होगा आपका प्लस टू। अगर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एटीन आएगा और ऐड करने पर माइनस सेवन आएगा। क्लियर? ठीक है, तो चलो आगे करते हैं। तो अब हम सिक्स एक्स स्क्वायर को एज it is लिख देंगे एंड जो बीच वाली टर्म है इसके दो टुकड़े कर देंगे, तो ये हो जाएंगे minus nine x and plus two x and minus three as it is आ जाएगा आपका इक्वल टू जीरो। स्टार्टिंग की दो टर्म में से कॉमन लेंगे, तो स्टार्टिंग की दो टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है, थ्री एक्स कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे two x minus three. Clear? And similarly last की दो टर्म में से भी कॉमन लेंगे, तो यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं आएगा, तो एक काम करते हैं वन कॉमन ले लेते हैं, तो two x minus three equal to zero. Bracket वाली चीज़ को साइड में लिख देंगे एंड जो बिना ब्रैकेट वाली चीज़ है उसको ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब दोनों को बारी बारी इक्वल टू जीरो पुट करते हैं, तो two x minus three equal to zero and three x plus one equal to zero, ठीक है। तो x की वैल्यू निकालेंगे, तो यहाँ से आपका सोल्व करने पर x की वैल्यू थ्री बाई टू आएगी एंड सिमिलरली यहाँ पे सोल्व करने पर आपका माइनस वन बाई थ्री आएगी। तो यहाँ पे इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के दो जीरो हमारे आ चुके हैं। क्या क्या है वो दो जीरोज? हमारे दो जीरो ये हैं, एक मेरा थ्री बाई टू है, दूसरा मेरा माइनस वन बाई थ्री है। Clear everyone? ठीक है, तो हमारे दोनों जीरोज आ चुके हैं। अब हम इसमें जो कोफिशिएंट और जीरोज के बीच का जो रिलेशन है उसको वेरीफाई करते हैं। तो देखो यार, अगर आप इसको नोट डाउन करना चाहो ना तो आप वीडियो को पॉज करके भी नोट डाउन कर सकते हो। तो चलो मैं अब इसको इरेज कर देता हूँ और मेरे जो जीरोज थे वो मैं लिख लेता हूँ। तो मेरा पहला जीरो कितना है, थ्री बाई टू है, एंड जो मेरा सेकंड जीरो है वो कितना है, सेकंड जीरो मेरा माइनस वन बाई थ्री है, ठीक है। चलो इनको मैं थोड़ा साइड में कर देता हूँ, ठीक है। अब हम रिलेशंस को वेरीफाई करते हैं। तो पहला रिलेशन मेरा क्या है, सम ऑफ जीरोज, जो कि किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए के इक्वल। और मैं बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। और मेरा सेकंड रिलेशन क्या है, product of zeros, product of zeros, और वो किसके इक्वल होता है, सी बाय ए के इक्वल। तो सम ऑफ जीरोज में क्या करेंगे, first zero plus second zero. तो पहला जीरो मेरा थ्री बाई टू है, सेकंड जीरो मेरा माइनस वन बाई थ्री है, is equal to minus b by a. तो देखो बी मेरा माइनस सेवन है, तो बी की वैल्यू पुट कर देंगे, एंड मेरा जो ए है वो मेरा सिक्स है, तो ए की वैल्यू पुट कर देंगे। क्लियर? तो यहाँ पे देखो प्लस और माइनस मिलके कितने हो जाएंगे, प्लस माइनस माइनस होता है, तो ये आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल, तो यहाँ पे सेवन बाय सिक्स आ गया, ठीक है। लेफ्ट में देखो एल सी एम ले लेंगे, तो एल सी एम लेने पर ये आ गया आपका nine minus two equal to seven by six, तो ये आ गया आपका seven by six equal to seven by six. तो left hand side is equal to right hand side, तो आप लास्ट में लिख दोगे हैंस वेरीफाइड। Clear everyone? तो मेरा पहला रिलेशन वेरीफाई हो गया। चलो अब दूसरा रिलेशन वेरीफाई करते हैं। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज में क्या करेंगे, फर्स्ट जीरो जो कि थ्री बाई टू है इंटू सेकंड जीरो जो कि माइनस वन बाई थ्री है। सी मेरा कितना है, सी मेरा माइनस थ्री है, तो पुट कर दूंगा माइनस थ्री, ए मेरा सिक्स है, तो यहाँ पे थ्री से थ्री कैंसिल, तो ये आ गया minus one by two equal to, यहाँ पे थ्री से सिक्स कैंसिल, तो यहाँ पे आ गया माइनस वन बाई टू। तो देखो ये भी वेरीफाई हो गया, तो लास्ट में लिख देंगे हैंस वेरीफाई। क्लियर एवरीवन, आया समझ आपको? ठीक है, तो इस तरीके से हमारा जो थर्ड पार्ट है वो भी हमारा सोल्व हो गया। क्लियर। चलो अगले पार्ट पे चलते हैं। अगला पार्ट है पार्ट नंबर फोर। देखो यार इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ना, इसमें बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आती है। कहाँ दिक्कत आती है देखो मैं बताता हूँ। बच्चों को ना ए बी सी की वैल्यू निकालने में दिक्कत आती है। अब देखो ए की वैल्यू निकालना बहुत आसान है, यूज करके आगे जो चीज़ है वो ए हो जाएगी, बी की वैल्यू जो यू के आगे है वो आपका बी हो जाएगा, लेकिन सी क्या हो जाएगा? अब देखो सी तो कुछ है ही नहीं ना, यहाँ पे कुछ बचा ही नहीं, तो अब सी की वैल्यू निकालने में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है। लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन को देख के आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है। इस टाइप के क्वेश्चन बाकी नॉर्मल क्वेश्चन से भी ज़्यादा ईजी होते हैं। क्यों? क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन में आपको जो नंबर है ना, वो जो दो नंबर हम सोचते नहीं है कि इनको मल्टीप्लाई करने पर ये आना चाहिए, ऐड करने पर वो आना चाहिए, वो जो दो नंबर होते हैं वो हमें इस टाइप के क्वेश्चन में सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। इस टाइप के क्वेश्चन नॉर्मल क्वेश्चन से भी ज़्यादा ईजी है। क्यों? क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन में वो दो नंबर हमें सोचने नहीं पड़ते। तो देखो अब मैं बताता हूँ कि इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं इसमें हमें क्या करना होता है। तो ऑब्वियस सी बात है, हम इसके जीरोज निकाल रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल पुट कर देंगे। ठीक है, हम क्या करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन में डायरेक्ट ही हम कॉमन निकाल लेते हैं, बिना कोई नंबर वगैरह सोचे, बिना ए बी सी की वैल्यू निकाले हम डायरेक्ट इसको हम क्या करेंगे, इसमें से हम कॉमन निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ से क्या कॉमन आ सकता है, तो यहाँ से आपका फोर you common आ जाएगा और बचेगा क्या, यहाँ पे यू बचेगा एंड टू बचेगा। ठीक है, is equal to zero. Clear. अब हम एक काम करते हैं, फोर you को भी ब्रैकेट के अंदर डाल लेते हैं। ठीक है, तो आपको पता आगे क्या करना होता है, दोनों ब्रैकेट को जीरो के इक्वल पुट करना होता है, तो u plus two is equal to zero. Clear. तो यहाँ पे देखो जो फोर है ना वो यू के साथ मल्टीप्लाई है, तो राइट साइड में फोर उधर जाके डिवाइड में चला जाएगा, तो u is equal to zero by four. तो जीरो को किसी भी चीज़ से डिवाइड करो जीरो ही आता है, तो एक वैल्यू मेरी u की जीरो हो गई एंड यहाँ पे u की वैल्यू आपकी माइनस टू आ जाएगी, तो दूसरी वैल्यू आपकी u की माइनस टू हो गई। क्लियर। ठीक है, तो ये आपके इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के क्या आ गए, जीरोज आ गए। ठीक है, तो देखा आपने कितना इजी था इस टाइप के क्वेश्चन को करना। तो यहाँ पे आपको ना कोई भी नंबर वगैरह सोचने का झंझट करना ही नहीं है। सिंपल, जब भी किसी क्वेश्चन के अंदर लास्ट में सी की वैल्यू ना दे रखी हो ना, तब आप क्या करोगे, डायरेक्ट आप कॉमन ले लोगे बस। ठीक है, आया समझ आपको? तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि मेरा जो फर्स्ट जीरो वो कितना है, जीरो है, एंड जो सेकंड जीरो है वो कितना है, वो मेरा माइनस टू है। Clear everyone? अब मैं रिलेशन को वेरीफाई करके दिखाता हूँ। तो मेरे दो रिलेशन कौन कौन से थे, सम ऑफ जीरोज जो कि किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए के इक्वल, एंड बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, और मेरा दूसरा रिलेशन क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, जो कि किसके इक्वल होता है, सी बाय ए के इक्वल, ठीक है। तो रिलेशन वेरीफाई करने से पहले आपको ए बी सी की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो कि मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ। तो ए मेरा क्या हो जाएगा, ए मेरा ऑब्वियस ही बात है, जो चीज़ यूज करके आगे है वो आपका ए होता है, तो ए मेरा कितना हो गया, फोर हो गया। अब बी कितना हो जाएगा, जो आपका यू के आगे है, देखो यू के आगे एट है, तो बी मेरा एट हो गया। एंड सी क्या हो जाएगा, अब बहुत सारे बच्चों को सी की वैल्यू निकालने में दिक्कत आती है, तो देखो सी क्या होता है, जो चीज़ बच गई वो सी होती है, तो यहाँ पे तो कुछ भी नहीं बचा, तो ऑब्वियस ही बात है सी मेरा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि कुछ बचा ही नहीं ना, तो सी मेरा जीरो है। क्लियर एवरीवन, ठीक है। तो बस अब रिलेशन को वेरीफाई करते हैं। तो सम ऑफ जीरोज यानी कि फर्स्ट जीरो मेरा जीरो है, सेकंड जीरो मेरा माइनस टू है, is equal to minus b by a. तो देखो माइनस बी मेरा एट है, ए मेरा फोर है, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो zero minus two is equal to minus eight by four. तो यहाँ पे माइनस टू आ गया, यहाँ पे कट करने के बाद माइनस टू आ गया, तो बस left hand side is equal to right hand side, तो हमारा रिलेशन वेरीफाई हो गया। Clear everyone. Similarly product of zeros को वेरीफाई करते हैं, तो पहला जीरो मेरा जीरो है, दूसरा जीरो मेरा माइनस टू है, सी मेरा जीरो है, ए मेरा फोर है। तो जीरो इंटू माइनस टू कितना होता है, जीरो, और जीरो को फोर से डिवाइड करोगे तो भी जीरो आएगा। तो बस left hand side is equal to right hand side, तो बस वेरीफाई हो गया। क्लियर है एवरीवन। तो देखो यार, इस टाइप के क्वेश्चन में आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, ठीक है। इनफैक्ट इस टाइप के क्वेश्चन को देख के आपको खुश होना है कि हमें नंबर वगैरह लेट करने ही नहीं पड़ेंगे, उल्टा आपका जो काम है वो कम हो गया है। ये क्वेश्चन आपको फ्री के नंबर देके जाएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये जो फोर्थ पार्ट है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलो अब हम चलते हैं फिफ्थ पार्ट पे। तो फिफ्थ पार्ट और भी आसान है। अब बच्चे सोचेंगे कि यार इसमें टी स्क्वायर दे रखा है, माइनस फिफ्टीन दे रखा है, लेकिन जो टी वाली चीज़ होती है वो तो दे ही नहीं रखी, राइट। कायदे से ये क्वेश्चन इस टाइप का होना चाहिए ना, t square plus t minus fifteen, तो टी तो है ही नहीं। तो इस टाइप के क्वेश्चन को देख के बच्चे डर जाते हैं, बट मैंने आपको बताया ना, इस टाइप के क्वेश्चन को देख के आपको और भी खुश होना है। और वो क्वेश्चंस जिसमें आपको ना मिडिल टर्म नहीं दे रखी ना, उस टाइप के क्वेश्चंस को करने के दो सिंपल तरीके हैं। एक काम करता हूँ मैं आपको ना दोनों के दोनों सिंपल तरीके बताता हूँ, ठीक है। तो हमें ऑब्वियस सी बात है इसके जीरो से निकालने, तो इसको हम इक्वल टू जीरो पुट कर लेंगे। अब है ना, एक तरीका तो ये हो सकता है कि आप सिंपल माइनस फिफ्टीन को राइट साइड भेज दो, तो t square is equal to उधर जाके प्लस फिफ्टीन बन जाएगा। एंड आपको देखो टी की वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लो। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा taking square root both sides, ठीक है। तो दोनों तरफ हम स्क्वायर रूट ले लेंगे, तो लेफ्ट में ये बनेगा एंड राइट में ये आएगा, ठीक है। तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो t is equal to, तो यहाँ पे देखो आपका फिफ्टीन का रूट है। एक चीज़ याद रखना, किसी भी चीज़ का जब हम रूट करते हैं ना, तो रूट करने के बाद हमेशा दो वैल्यूज आती हैं, ठीक है। कैसे दो वैल्यू आती है, देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अब मेरे को ये बताओ रूट फोर की वैल्यू क्या होती है। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि बहुत सिंपल है, प्लस टू होगी। ऐसा नहीं है, रूट फोर की दो वैल्यूज होती हैं, एक आपकी प्लस टू होती है, दूसरी आपकी माइनस टू होती है, ठीक है। रूट का मतलब क्या होता है कि आप जब इन नंबर्स का स्क्वायर करोगे तो आपका फोर आना चाहिए। तो अगर आप प्लस टू का स्क्वायर करोगे तो भी फोर आएगा, एंड अगर आप माइनस टू का भी स्क्वायर करोगे तो भी प्लस फोर आएगा, क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि किसी भी चीज़ का जब आप रूट करते हो तो हमेशा दो वैल्यूज आती हैं, एक प्लस की वैल्यू होती है, दूसरी आपकी माइनस की वैल्यू होती है। समझ में आया? तो सिमिलरली हम यहाँ पे रूट कर रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पे भी हमारी दो वैल्यूज आएंगी, एक आपकी प्लस रूट फिफ्टीन होगी और दूसरी आपकी माइनस रूट फिफ्टीन होगी। क्लियर? तो देखो यहाँ पे आपकी t की दो वैल्यू आ चुकी हैं, यानी कि ये t की वैल्यू क्या होती है, t की वैल्यू का मतलब होता है कि ये इसके जीरोज हैं, ठीक है। तो आपका पहला जीरो प्लस रूट फिफ्टीन है एंड दूसरा जीरो आपका माइनस रूट फिफ्टीन है, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, मैं ये लिख लेता हूँ। तो आपका जो फर्स्ट रूट है वो आपका कितना है, प्लस रूट फिफ्टीन है, एंड जो दूसरा रूट है वो आपका कितना है, माइनस रूट फिफ्टीन है। Clear everyone? तो देखो यहाँ पे हमारे रूट्स तो आ गए। अब हम क्या करेंगे, अब हम रिलेशन को वेरीफाई करते हैं। तो चलो मैं इसको इरेज कर देता हूँ। तो हमारे रूट्स आ चुके हैं, अब रिलेशन को वेरीफाई करना है जस्ट। तो हमारा पहला रिलेशन क्या होता है, सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल होता है, आपका माइनस बी बाय ए के इक्वल, बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। एंड दूसरा रिलेशन क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, जो कि सी बाय ए के इक्वल होता है। क्लियर? अब बच्चों को दिक्कत पता है क्या आएगी इसमें, इसमें भी आपकी ए बी सी की वैल्यू निकालने में दिक्कत आएगी। तो मैं फिर से बताता हूँ ए बी सी की वैल्यू कैसे निकालनी है। तो देखो जो हमारा कंसेप्ट है वो हमेशा सेम रहेगा। ए क्या होता है, जो आपका टी स्क्वायर के आगे होगा वो आपका ए हो जाएगा। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया यहाँ तो कुछ भी नहीं है, जब कोई भी वैल्यू नहीं होती तब आपकी वैल्यू क्या बन जाएगी, वन हो जाएगी, सिंपल। तो ए आपका वन हो गया। लेकिन अब बी की वैल्यू कैसे निकालोगे, क्योंकि यहाँ पे तो कहीं पे भी आपका टी दे ही नहीं रखा, तो इसका मतलब जब टी है ही नहीं तो यानी कि टी के आगे भी कुछ नहीं होगा। जब खुद टी ही नहीं है बेचारा तो टी के आगे क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, यानी कि बी आपका जीरो हो गया एंड जो बच गया वो आपका सी है, तो सी आपका माइनस फिफ्टीन हो गया। Clear everyone? तो देखो यहाँ पे हमारे पास ए बी सी की वैल्यू भी है और दोनों रूट्स की वैल्यू भी है, तो बस पुट कर देंगे। तो सम ऑफ जीरोज क्या होता है, यानी कि first zero plus second zero. तो पहला जीरो मेरा प्लस रूट फिफ्टीन है एंड दूसरा जीरो मेरा माइनस रूट फिफ्टीन है, दोनों को ऐड करेंगे, is equal to minus b by a. तो माइनस बी मेरा जीरो है बाय ए, ए मेरा वन है। तो यहाँ पे प्लस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस माइनस आपका माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे plus root fifteen minus root fifteen is equal to minus zero by one. Clear. तो प्लस रूट फिफ्टीन से माइनस रूट फिफ्टीन कट जाएगा तो यहाँ पे जीरो बचेगा और राइट साइड में भी आपका जीरो ही आएगा क्योंकि जीरो को किसी भी चीज़ से डिवाइड करो जीरो जीरो ही रहता है, जीरो ढीठ है ना, वो बेचारा चेंज हो ही नहीं सकता। क्लियर। तो left hand side is equal to right hand side आ गया, तो ये आपका वेरीफाई हो गया। क्लियर, ठीक है। सिमिलरली प्रोडक्ट ऑफ जीरोज में क्या करेंगे, first zero into second zero, तो पहला जीरो मेरा प्लस रूट फिफ्टीन है, दूसरा जीरो मेरा माइनस रूट फिफ्टीन है, equal to c by c मेरा माइनस फिफ्टीन है, ए मेरा वन है। ठीक है, यहाँ पे देखो प्लस माइनस माइनस बन जाएगा एंड रूट फिफ्टीन का स्क्वायर हो जाएगा is equal to minus fifteen. Square से रूट कट गया तो यहाँ पे आ गया minus fifteen is equal to minus fifteen. तो देखो यहाँ पे left hand side is equal to right hand side आ चुका है, इसलिए लास्ट में हम लिख देंगे हैंस वेरीफाइड। Clear everyone. तो यहाँ पे देखो फिफ्थ पार्ट में भी जो रिलेशन है वो हमने वेरीफाई कर दिया। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपका टी नहीं दे रखा तो आपका जो बी है ना वो हमेशा जीरो होगा, एंड अगर आपका सी नहीं दे रखा तो सी आपका जीरो होगा। देखो यहाँ पे यू दे रखा है, ठीक है, इसलिए बी की वैल्यू आ गई, यहाँ पे सी नहीं दे रखा था तो इसलिए सी की वैल्यू जीरो रखी थी, और यहाँ पे टी नहीं है इसलिए बी की वैल्यू आपकी जीरो हो गई। क्लियर। ध्यान रखना कि कब हमें सी की वैल्यू जीरो रखनी है और कब हमें बी की वैल्यू जीरो रखनी है। Clear everyone. अब हम इस क्वेश्चन का आखिरी पार्ट करेंगे जो कि पार्ट नंबर सिक्स है। तो देखो यार ये वाला पार्ट बहुत ईजी है क्योंकि इसके अंदर सारी चीजें आप इजीली निकाल सकते हो, चाहे वो ए हो चाहे बी हो चाहे सी हो, राइट। तो ए बी सी की वैल्यू इसके अंदर बहुत ईजीली निकल जाएगी। तो इसमें सबसे पहले हम ए बी सी की वैल्यू निकालते हैं। तो ए की वैल्यू बताओ मेरी कितनी हो जाएगी, तो ऑब्वियस सी बात है एक्स स्क्वायर के आगे जो चीज़ होती है वो आपकी ए होती है, तो ए आपका थ्री हो गया। बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो x के आगे जो चीज़ है वो आपकी b हो जाएगी। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया यहाँ पे तो सिर्फ माइनस है, कोई भी नंबर तो है ही नहीं। तो जब कोई भी नंबर नहीं होता ना तो वहाँ पे आपका वन होता है, ये बात याद रखना, ठीक है। तो आपका b की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी। क्लियर। और जो बच गया वो आपका c हो जाएगा, तो c आपका माइनस फोर है। तो देखो इस पार्ट के अंदर ए बी सी की वैल्यू निकालना बहुत ईजी थी। क्लियर। तो हमने ए बी सी की वैल्यू निकाल ली। अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रोडक्ट करेंगे। किस किस का प्रोडक्ट करेंगे, ए और सी को मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। तो ए मेरा थ्री है और सी मेरा माइनस फोर है, तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आ गया, माइनस ट्वेल्व। एंड अब हम सम करेंगे। सम क्या होता है, जो आपका बी होता है वही आपका सम होता है, तो बी आपका माइनस वन है। क्लियर। तो देखो आपको अब ऐसे दो नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पे माइनस ट्वेल्व आए और ऐड करने पे माइनस वन आए। अब जल्दी से बताओ यार ये ऐसे नंबर कौन कौन से होंगे, तो मैं बता देता हूँ। तो पहला नंबर होगा आपका माइनस फोर एंड जो दूसरा नंबर है वो आपका होगा थ्री। तो अगर आप माइनस फोर को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस ट्वेल्व आएगा एंड माइनस फोर को थ्री के साथ ऐड करोगे तो आपका माइनस वन आएगा। क्लियर, ठीक है। तो वो दो नंबर आपके कौन कौन से हो गए, माइनस फोर एंड थ्री। अब इस क्वेश्चन को हम आगे लिखते हैं। तो three x square as it is आएगा और जो बीच वाली टर्म है इसको हम दो पार्ट्स में स्प्लिट कर देंगे, तभी तो इस मेथड का नाम क्या रखा हुआ है, स्प्लिटिंग the middle term, यानी कि जो बीच वाली टर्म है उसको दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दो, सिंपल।
तो दो पार्ट्स में किस तरीके से स्प्लिट करेंगे, इन दो नंबरों का यूज़ करके स्प्लिट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस फोर एक्स आ गया एंड यहाँ पे प्लस थ्री एक्स, और जो सी वाला पार्ट है वो एज it is आएगा, और इक्वल टू जीरो तो आप लगा ही देना क्योंकि हम यहाँ पे जीरोज निकाल रहे हैं तो इक्वल टू जीरो रखेंगे। क्लियर। अगला स्टेप क्या होता है, स्टार्टिंग की दो टर्म में से कॉमन निकाल लो। तो स्टार्टिंग की दो टर्म में से आपका एक्स कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे थ्री एक्स माइनस फोर आ गया। और अगले स्टेप में क्या करेंगे, लास्ट की जो दो टर्म है इनमें से कॉमन निकाल लो। तो यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं आ रहा है, यानी कि हम सिंपल वन कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो three x minus four equal to zero. अब क्या करेंगे, जो ब्रैकेट वाली चीज़ें हैं वो एज it is bracket के अंदर रहने देंगे, और जो ब्रैकेट के बाहर वाली चीज़ें हैं उनको भी ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद दोनों ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, तो three x minus four equal to zero and x plus one equal to zero. तो यहाँ से आपका three x is equal to four हो जाएगा एंड एक्स की वैल्यू आपकी फोर बाय थ्री आ जाएगी। क्लियर। एंड यहाँ पे एक्स की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। तो मेरा पहला जीरो फोर बाय थ्री आ गया एंड दूसरा जीरो मेरा माइनस वन आ गया। Clear everyone. तो इस तरीके से मेरे दोनों जीरो जो हैं वो आ जाएंगे। तो आप अगर इसको नोट डाउन करना चाहो तो आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर सकते हो। तो मेरे जीरोस तो देखो आ चुके हैं। अब मेरे को क्या करना है, जीरोस के बीच का और कोफिशिएंट्स के बीच का रिलेशन जो है वो वेरीफाई करके दिखाना है, ठीक है। तो जीरोस मेरे ये हैं एंड कोफिशिएंट्स मेरे ये हैं। क्लियर, ठीक है। तो अब हम रिलेशनशिप को वेरीफाई करके दिखाते हैं। तो इसको मैं इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो जो मेरे जीरोज़ हैं वो मैं लिख लेता हूँ। तो मेरा फर्स्ट जीरो कितना है, फर्स्ट जीरो मेरा फोर बाय थ्री है एंड सेकंड जीरो मेरा कितना है, वो मेरा माइनस वन है। क्लियर। तो मैंने कोफिशिएंट्स और जीरोज दोनों राइट साइड लिख लिए। अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ। तो मेरा पहला रिलेशन क्या है, सम ऑफ जीरोज। तो सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए के इक्वल। मैं बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। और मेरा सेकंड रिलेशन क्या है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज किसके इक्वल होता है, सी बाय ए के इक्वल। तो सबसे पहले हम सम ऑफ जीरोज करेंगे। तो सम ऑफ जीरोज का मतलब first zero plus second zero. तो फर्स्ट जीरो मेरा फोर बाय थ्री है एंड सेकंड जीरो मेरा माइनस वन है, equal to minus b by a. तो माइनस बी मेरा माइनस वन है बाय ए, ए मेरा थ्री है, ठीक है। यहाँ पे four by three minus one हो जाएगा क्योंकि प्लस माइनस क्या होते हैं, माइनस होते हैं ना, is equal to minus से माइनस कैंसिल, तो one by three. Clear everyone. अब यहाँ पे इसका एक काम करते हैं, एल सी एम ले लेते हैं। तो एल सी एम लेने के बाद ये आएगा आपका is equal to one by three. तो one by three is equal to one by three. तो देखो left hand side is equal to right hand side आ गया, यानी कि ये वेरीफाई हो गया। तो लास्ट में आप लिख दोगे हैंस वेरीफाइड। Clear everyone. तो अब हम दूसरा रिलेशनशिप वेरीफाई करते हैं जो कि मेरा है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज यानी कि फर्स्ट जीरो जो कि मेरा फोर बाय थ्री है into second zero जो कि मेरा माइनस वन है, इक्वल टू सी मेरा कितना है, सी मेरा माइनस फोर है और ए मेरा थ्री है। तो मल्टीप्लाई करने पर यहाँ पे माइनस फोर बाई थ्री आ गया एंड राइट साइड में भी आपका माइनस फोर बाई थ्री है। तो left hand side is equal to right hand side, तो इसलिए हम लास्ट में लिख देंगे हैंस वेरीफाइड। Clear everyone? तो इस तरीके से यार मेरा जो सिक्स्थ पार्ट है वो भी इजीली सोल्व हो जाएगा। तो होप करता हूँ यार आपको छह के छह जो पार्ट है ना वो बहुत ही इजी तरीके से समझ आ गए होंगे। देखो यार मैंने ना बहुत ही बारीकी के अंदर जाके आपको समझाया है। मेरे ख्याल से यार आज के बाद है ना आपको इस टाइप के किसी भी क्वेश्चन में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि यार आपको मैंने पढ़ाया है, राइट। होप करता हूँ यार ये जो छह के छह पार्ट है ना ये आपको बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको अच्छे से समझ आए ना तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। जब आप वीडियो को लाइक करोगे ना तो उससे मेरे को और भी मोटिवेशन मिलेगा ताकि मैं इसी टाइप के और भी वीडियोस बना सकूं। और यार प्लीज़ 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 आप चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि मैं इसी टाइप की जो वीडियोज़ है ना वो अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे ना तो उससे क्या होगा, जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूंगा ना तो आपको पता चल जाएगा। और जाते जाते यार वीडियो को प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कर देना ताकि उनको भी पता चल सके कि हमारे चैनल पे कितनी बढ़िया बढ़िया वीडियोस अपलोड की जाती हैं। तो गाइज मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day. So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको ना क्लास टेंथ की जो नई वाली ncert बुक है ना उसकी exercise number two point two का क्वेश्चन नंबर टू करवाने वाला हूं। और यार ये क्वेश्चन है ना बहुत सारे बच्चों को मुश्किल लगता है, लेकिन एक्चुअली में ये जो क्वेश्चन है ना बहुत ही ईजी है। और मैं आपको इस क्वेश्चन में ना एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे ये जो क्वेश्चन है ना आपको और भी ईजी लगने लग जाएगा। तो देखते हैं यार इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है। Find a quadratic polynomial each with the given numbers as a sum of zeros and product of zeros। तो यार बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है। तो हमें ना इस क्वेश्चन के अंदर एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालनी है और आपको दे क्या रखा है, आपको सम ऑफ जीरोस दे रखा है एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखा है। तो जब भी किसी क्वेश्चन के अंदर आपको सम ऑफ जीरोस दे रखा हो और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखा हो ना, और आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालने के लिए बोला जाए, तो बस आपने एक ट्रिक का यूज कर देना। वो ट्रिक क्या है चलो मैं बताता हूँ। तो हम जस्ट क्या करेंगे, x square minus sum into x plus product, ठीक है, is equal to zero. बस ये ट्रिक आपको यूज करना है। तो जब कभी भी आपको सम ऑफ जीरोस दे रखा हो और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखा हो ना, तब सिंपल आप ये वाला जो ट्रिक है वो यूज कर दोगे। तो अब ये ट्रिक यूज कैसे करना है मैं बताता हूँ। तो देखो इस पार्ट में आपको दो चीजें दे रखी है, पहली चीज ये है एंड दूसरी चीज ये है। तो पहली चीज ऑब्वियस सी बात है वो सम होगी। क्यों सम होगी? क्योंकि देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पहला वर्ड सम लिखा हुआ है ना, तो पहली चीज सम होगी, और सेकंड वर्ड प्रोडक्ट लिखा हुआ है इसलिए सेकंड चीज प्रोडक्ट होगी, ठीक है। और माइनस वन जो है वो आपका प्रोडक्ट हो जाएगा। क्लियर? ठीक है। तो अब आपके पास सम भी है और प्रोडक्ट भी है, तो इन दोनों की वैल्यू सिंपल आप कहाँ पुट कर दोगे, इस हमारे ट्रिक के अंदर पुट कर दोगे। तो देखो मैं पुट करता हूँ, तो एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर रहेगा माइनस, और मेरा सम कितना है, सम मेरा वन बाय फोर है, तो सिंपल मैं ये इस सम की वैल्यू को यहाँ पुट कर देता हूँ। तो यहाँ पुट करते हैं तो one by four into x plus product. Product मेरा कितना है, प्रोडक्ट मेरा माइनस वन है, तो इस प्रोडक्ट की वैल्यू को मैं यहाँ पुट कर देता हूँ सिंपल। तो प्रोडक्ट मेरा माइनस वन है is equal to zero. तो ये सोल्व करने पर आ गया minus x by four minus one equal to zero. अब एक चीज़ का ध्यान रखना, कभी भी है ना क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाते टाइम डिनोमिनेटर में आपकी चीज़ें नहीं आनी चाहिए। तो अब देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में फोर है, तो अब इस डिनोमिनेटर वाली चीज़ को हमें हटाना पड़ेगा। तो जब कभी भी आपको डिनोमिनेटर वाली चीज़ हटानी पड़े ना, तो सबसे आसान तरीका डिनोमिनेटर को हटाने का क्या है, डायरेक्ट एल सी एम ले लो। तो यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर के नीचे कुछ नहीं है, तो यहाँ पे बाय में वन लगा देते हैं और इस वन के नीचे भी बाय में वन लगा देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एल सी एम लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टेकिंग एल सी एम, तो एल सी एम हमारा फोर आ जाएगा एंड यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर बनेगा, यहाँ पे माइनस एक्स बनेगा एंड यहाँ पे minus four is equal to zero. अब देखो ये जो डिवाइड में फोर है इसको हम एक काम करते हैं राइट साइड भेज देते हैं, ठीक है। तो ये जो डिवाइड वाला फोर है ये हमारा राइट साइड चला जाएगा, तो मैं इधर से हटा देता हूँ, ठीक है। और राइट साइड में जाके क्या बनेगा, equal to zero into four, ठीक है। और आपको पता है जीरो को किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये फोर इंटू जीरो जीरो ही हो जाएगा। तो बस हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन गई। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, सिंपल। यहाँ पे आपको कुछ भी डिनोमिनेटर में भी नहीं दिखाई दे रहा होगा और x की पावर टू है, यानी कि ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारी बन चुकी है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा गाइज, ये हमारा आंसर हो जाएगा। Clear everyone? तो देखो बहुत ही ईजी था ना, बस आपको क्या यूज करना है, आपको बस ये ट्रिक यूज करना है, that's it. तो जब कभी भी आपको sum of zeros and product of zeros दे रखा हो और आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालने के लिए बोला जाए, तो सिंपल आप इस ट्रिक का यूज करके क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इजी तरीके से निकाल सकते हैं। Clear everyone? ठीक है। तो चलो यार अब हम इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट करते हैं। तो सेकंड पार्ट भी बिल्कुल सेम तरीके से करेंगे। हमारा ट्रिक क्या था, x square minus sum into x plus product is equal to zero, ठीक है। और मेरा सम कितना है, सम मेरा रूट टू है, तो ये मेरा सम है, एंड प्रोडक्ट मेरा कितना है, वन बाय थ्री। तो सिंपल मैं ट्रिक के अंदर इस वैल्यू को पुट कर दूंगा, तो पुट करता हूं तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस सम मेरा रूट टू है तो root two into x plus product मेरा कितना है वन बाय थ्री, तो पुट कर दिया is equal to zero. थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करके लिखते हैं, तो x square minus root two x plus one by three is equal to zero. Clear? तो अब देखो यहाँ पे फिर से वही वाली दिक्कत आ गई, डिनोमिनेटर में हमारा थ्री है और मैंने आपको बताया ना डिनोमिनेटर में हम कुछ भी नहीं रख सकते, तो बस डिनोमिनेटर हटाने का सबसे आसान तरीका क्या है, सबका एल सी एम ले लो। तो मैं इनके नीचे वन लगा देता हूँ। अब हम एल सी एम लेंगे तो एल सी एम मेरा थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे three x square minus Three root two x plus one is equal to zero. अब ये जो हमारा डिनोमिनेटर वाला थ्री है इसको हम राइट साइड में भेज देंगे, तो ये जो डिनोमिनेटर वाला थ्री है ना ये आपका राइट साइड में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या आएगा three x square minus three root two x plus one is equal to zero into three. और आपको पता है जीरो को किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करो कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो ही आएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के बाद। तो बस ये हमारा क्या आ गया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आ चुका है। क्लियर है एवरीवन? तो ये आपका क्या है, आंसर है। ठीक है, तो देखो बिल्कुल वही सेम चीज़ है, ठीक है, हर पार्ट में वही सेम चीज़ करनी है, बस आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, आप ना इस ट्रिक को याद कर लेना। ठीक है, इस ट्रिक को याद करने का सबसे आसान तरीका क्या है, बार बार लिख के देखो। जब आप इतनी बार इस ट्रिक को लिख लोगे ना तो ये जो ट्रिक है आपके दिमाग में बैठ जाएगा। क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन बहुत ईजी है, लेकिन दिक्कत क्या आती है पेपर के टाइम है ना बच्चे इस ट्रिक को भूल जाते हैं। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि सम के आगे आपका माइनस आएगा एंड प्रोडक्ट के आगे आपका प्लस आएगा। काफ़ी बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, वो पेपर के टाइम है ना ये जो साइंस है ना ये भूल जाते हैं। ठीक है, तो आप एक काम करना, इस ट्रिक को बार बार लिख के याद करने की कोशिश करना, क्योंकि अगर आपको ये ट्रिक याद हो गया ना तो इस टाइप के जो क्वेश्चन हैं इनमें आप कभी भी मार नहीं खाओगे। ठीक है, क्योंकि देखो ट्रिक की तो है ना सारा कुछ, ट्रिक के अंदर बस आप वैल्यू पुट करो, कैलकुलेट करो, आंसर आ जाएगा, that's it. Clear? चलो अब हम इसी क्वेश्चन के थर्ड पार्ट पे चलते हैं। तो हमारा ट्रिक वापस लिख लेते हैं। देखो मैं ट्रिक बार बार क्यों लिख रहा हूँ, ताकि आप जितनी बार मेरे को ट्रिक लिखते हुए देखोगे ना तो उतना बार आपको भी वो ट्रिक याद होगा। ठीक है, तो इसलिए मैं बार बार वो ट्रिक लिख रहा हूँ। Is equal to zero, और मेरे को सम ऑफ जीरोज कितना दे रखा है, जीरो है, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कितना दे रखा है, रूट फाइव, तो ये मेरा प्रोडक्ट है। क्लियर? ठीक है, तो बस वैल्यू पुट कर देंगे। तो वैल्यू पुट करते हैं, तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस सम कितना है जीरो, तो जीरो इंटू एक्स, और प्रोडक्ट कितना है, प्रोडक्ट मेरा रूट फाइव है, is equal to zero. तो आपको पता है जीरो इंटू एक्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, minus zero plus root five is equal to zero, और जीरो को हम किसी भी चीज़ से माइनस करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये आएगा x square plus root five equal to zero. बस यहाँ पे आपका आंसर आ गया। अब देखो इसमें आपको एल सी एम लेने की जरूरत ही नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि डिनोमिनेटर में आपके कुछ है ही नहीं, राइट। तो डिनोमिनेटर में जब कुछ होगा ही नहीं तो हमें एल सी एम लेने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हम एल सी एम डिनोमिनेटर को हटाने के लिए लेते हैं, लेकिन यहाँ पे डिनोमिनेटर कुछ है ही नहीं, इसलिए हम यहाँ पे एल सी एम लेंगे ही नहीं। तो यहाँ पे ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। सिंपल वैल्यू पुट करो, आंसर आ जाएगा। चलो अब इसी क्वेश्चन का अगला पार्ट करते हैं। तो अगले पार्ट में भी हम सेम ट्रिक लिखेंगे, पहले बार बार लिखना है, ठीक है। Minus into sum into x plus product is equal to zero, ठीक है। और मेरा सम कितना दे रखा है, सम मेरा वन है, एंड सिमिलरली जो मेरा प्रोडक्ट है वो भी मेरा वन दे रखा है। बस वैल्यू पुट करेंगे जल्दी जल्दी, तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर माइनस सम मेरा वन है तो माइनस वन इंटू एक्स हो जाएगा, प्लस प्रोडक्ट मेरा वन है is equal to zero. तो सिंप्लीफाई करने पर x square minus x plus one equal to zero. तो बस यही हमारा फाइनल आंसर है, आगे सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है, इसलिए एल सी एम भी नहीं लेंगे। तो ये हमारा फुल एंड फाइनल आंसर हो जाएगा। Clear everyone? ठीक है, चलो अगले पार्ट पे चलते हैं। इसमें भी सेम तरीके से ट्रिक लिखेंगे। तो x square minus sum into x plus product is equal to zero. तो इस क्वेश्चन में आपको sum minus one by four दे रखा है एंड जो प्रोडक्ट है वो आपको वन बाय फोर दे रखा है। ठीक है, चलो वैल्यू पुट करते हैं। तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर माइनस सम मेरा कितना है, सम मेरा माइनस वन बाय फोर है इंटू एक्स प्लस प्रोडक्ट मेरा वन बाय फोर है is equal to zero. देखो इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा जो गलती बच्चे करते हैं ना वो क्या है, यहाँ पे ना बच्चों को साइन वगैरह में कंफ्यूजन हो जाती है। देखो ये जो माइनस है ना ये आपका ये वाला माइनस है, ठीक है, और ये वाला जो माइनस है ये आपका ये वाला माइनस है, ठीक है। तो दो माइनस है, एक आपका ट्रिक वाला माइनस है और दूसरा आपका जो स्टेटमेंट है उसका माइनस है, ठीक है, ये यहाँ पे आएगा। Clear everyone? तो आप है ना वैल्यू पुट करते टाइम साइन का जरूर ध्यान रखना, क्योंकि साइन में आपकी गलती हो सकती है। तो आप जब वैल्यू पुट करो तो थोड़ा सा साइंस का ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपका माइनस माइनस क्या हो जाएगा, आपको पता है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो x square plus one by four into x plus one by four is equal to zero. Simplify करेंगे, x square plus x by four plus one by four is equal to zero. अब देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में आपका ये वाला फोर भी है और ये वाला फोर भी है, तो आपको पता है ना डिनोमिनेटर हटाने के लिए क्या करेंगे, हम डायरेक्ट एल सी एम ले लेंगे। तो इस एक्स स्क्वायर के नीचे वन आ जाएगा। तो अब हम इसका एल सी एम लेते हैं, तो एल सी एम हमारा फोर आ जाएगा और यहाँ पे four x square plus x plus one equal to zero आ गया, ठीक है। और जो डिनोमिनेटर वाला ये जो फोर है ये आपका राइट साइड में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, राइट। तो मैं इस फोर को राइट साइड भेज देता हूँ और उधर जाके ये फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा, और आपको पता है जीरो को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो भी जीरो ही आएगा, तो is equal to zero. तो बस ये आपका फुल एंड फाइनल आंसर हो गया। Clear everyone? तो इस टाइप से इस वाले पार्ट को भी हम इजीली सोल्व कर लेंगे। चलो अब हम इस क्वेश्चन का आखिरी पार्ट सोल्व करते हैं जो कि पार्ट नंबर सिक्स है, और ये बहुत ईजी वाला पार्ट है, ठीक है। इसके अंदर भी हम ट्रिक लिखेंगे, x square minus sum into x plus product is equal to zero. तो सम मेरा फोर दे रखा है, प्रोडक्ट मेरा वन दे रखा है, सिंपल वैल्यू पुट कर दूंगा। तो वैल्यू पुट करता हूं तो एक्स स्क्वायर माइनस सम मेरा फोर है तो फोर इंटू एक्स, प्रोडक्ट मेरा वन है is equal to zero. तो सिंप्लीफाई करेंगे, x square minus four x plus one equal to zero. तो बस ये हमारा फुल एंड फाइनल आंसर आ चुका है, क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में भी आपका कुछ भी नहीं है। Clear everyone? तो ये हमारा फुल एंड फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलो तो इस तरीके से यार ये जो सेकंड क्वेश्चन है ना हम इजीली सोल्व कर लेंगे। देखो मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में कि मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आपके इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो चुटकियों में सोल्व होने लग जाएंगे, ठीक है। तो होप करता हूँ यार ये आपको जो सेकंड क्वेश्चन है इजीली समझ आ गया होगा। अगर आपको यार ये वाला जो क्वेश्चन है ना अच्छे से समझ आया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देना। देखो आपके लिए तो वो बस एक ही लाइक है, लेकिन वो जो आपका एक लाइक है ना वो मेरे को ऐसी हजारों वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। तो इसलिए मैं आपको कहूंगा कि आप प्लीज वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, और साथ में यार मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो उससे क्या होगा, जब भी मैं ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोज और अपलोड करूंगा तो आपको पता चल जाएगा। तो प्लीज यार आप चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, और जाते जाते यार इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनको भी है ना ये जो क्वेश्चन है इजीली समझ आ सके। तो गाइज मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day.